हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti Study Point. और EVS के यहाँ पे मैं क्वेश्चन लेके आई हूँ, ये सीरीज़ चला रही हूँ और ये चौथी वीडियो होने वाली है। ऑलरेडी तीन वीडियो चैनल पर अपलोडेड हैं, आप जाके देख सकते हैं ENVIRONMENT STUDIES की। और जी हाँ, ये हर उस एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है जिसमें paryavaranadhyayan यानी कि environment से संबंधित क्वेश्चन आते हैं या उसके सिलेबस में है, तो ये हर उसके लिए एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। UPTET के लिए तो है ही है, क्योंकि UPTET में इससे संबंधित तीस क्वेश्चन आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देरी ना करते हुए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर कि पहला क्वेश्चन क्या है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। पहला क्वेश्चन आ गया, भारत में कितने Biosphere reserve हैं। आज मैं इसी के बारे में, इसके साथ साथ राष्ट्रीय उद्यान के बारे में, इसके साथ साथ वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में, इन सब के बारे में मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बताऊंगी कि इनमें अंतर क्या है, क्योंकि इसको लेकर बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि ये क्या है, ये क्या है और ये क्या है। तीनों में बिल्कुल डिटेल में अंतर बताने वाली हूँ, बिल्कुल सारा कन्फ्यूज़न आज आपका दूर हो जाएगा। तो अठारह वन्य जीव ये Biosphere reserve हैं हमारे यहाँ, ये लिखा है इसका आंसर, और अठारह पूरे यहाँ पे मैंने नाम दे रखे हैं आपको, जिससे कन्फ्यूज़न ना हो। नीलगिरी, मन्नार की खाड़ी, सुंदरबन, नंदा देवी, पंचमढ़ी, नोकरेक, सिमलीपाल, ठीक है, अचानकमार, अमरकंटक, ग्रेट निकोबार, अगस्त मलाई, कंचनजंगा, पन्ना, इसके साथ साथ मायो मानव जो मानस बायोस्फीयर, डिब्रू सैखोवा, दिहांग दिबांग, कच्छ biosphere, cold desert biosphere और शेषचलम हिल बायोस्फीयर। कच्छ वाला ये है, ये सबसे बड़ा Biosphere reserve है, याद रखिएगा, इससे संबंधित अभी क्वेश्चन आएगा। और जो ये डिब्रू सैखोवा है, ये सबसे छोटा Biosphere reserve है, ठीक है, इसको याद रख लीजिएगा दोस्तों। तो इससे ये क्वेश्चन आपका आ सकता है एग्जाम में। और इससे संबंधित कोल्ड डिजर्ट जो है ये भी मैं आपको करा चुकी हूँ हिमाचल प्रदेश में, ये पिछली वीडियो में दिए हैं मैंने बहुत सारे इससे संबंधित एमसीक्यूज़। अब पढ़ लेते हैं इन तीनों में अंतर, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हम सब बहुत ये रहते हैं कि इनमें तीनों में अंतर क्या है। तो सबसे पहले वन्य जीव अभ्यारण्य जिसे इंग्लिश में Wildlife sanctuary कहते हैं, फिर है राष्ट्रीय उद्यान जिसे नेशनल पार्क कहते हैं, फिर है जैव आरक्षित क्षेत्र, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र जिसे Biosphere reserve कहते हैं। वन्य जीव अभ्यारण्य वो है, यहाँ पर किसी विशेष प्रजाति की हम जो है उसका संरक्षण करते हैं और उसके साथ साथ जानवरों को चराने, लकड़ी इकट्ठा करने और पर्यटन में जो है छूट दी जाती है। ये चीज़ है, मतलब मनुष्य इसके अंदर जा सकते हैं इस वन्यजीव अभ्यारण्य में। राष्ट्रीय उद्यान में क्या होता है कि इसमें सभी प्रकार के जीवों के संरक्षण होता है, ठीक है, इसमें विशेष प्रकार के जीव का होता है, याद रखिएगा। दोनों में अंतर समझ में आ रहा है, वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान में। और इसमें आप मानव गतिविधि बिल्कुल नहीं कर सकते राष्ट्रीय उद्यान में, केवल ये जीवों के लिए बनी है।
जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र क्या है? ये बहुत बड़ा क्षेत्र होता है, तीन जोन में बचा बढ़ता होता है। ये देखिए यहाँ पे ये ये सबसे बड़ा पहला संक्रमण क्षेत्र होता है, दूसरा मध्य जोन होता है, बफर जोन कहते हैं, और ये कोर सेंटर वाला केंद्रीय वाला जोन होता है, ठीक है, जोन होता है। तो ये तीनों जोन होते हैं। तीनों जोन में क्या क्या अंतर है ये भी मैं आपको बताऊंगी। इसमें क्या है कि आप बहुत सारी जैव विविधता पाई जाती है, इसमें बहुत प्रकार के जीव जंतु मिलेंगे, बहुत प्रकार के पेड़ पौधे मिलेंगे। कोई बड़ा क्षेत्र है उसको संरक्षित करने के लिए, बचाने के लिए ऐसे पूरे क्षेत्र को घोषित कर दिया जाता है। और इसके साथ साथ यहाँ पे मानव आबादी भी रहती है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं केवल पर्यटन के लिए आए। अब ये देखिए Biosphere reserve के बारे में पूरा दिया, इसके तीन जोन है, ये मैंने बताया था, ट्रांजिशन एरिया, दूसरा बफर जोन, तीसरा कोर जोन। ट्रांजिशन एरिया में क्या है कि आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, टूरिज्म टूरिज्म के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, रिसर्च के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके साथ साथ आबादी रह सकती है यहाँ। बफर जोन में क्या है कि बफर जोन में आप यहाँ पे देखिए, ये जो सबसे बाहरी क्षेत्र है, ट्रांजिशन क्षेत्र, इसमें आबादी अच्छी से रह सकती है। लेकिन बफर जोन में क्या है, आप एजुकेशन से संबंधित कुछ कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं, टूरिज्म भी होता है और आबादी भी रहती है, लेकिन लिमिटेड रहती है, याद रखिएगा। यहाँ पे आबादी जो है लिमिटेड रहती है, इसको मध्य जोन भी कहते हैं। ये कोर एरिया है, बहुत इम्पोर्टेंट सेंसिटिव एरिया, इसमें आबादी नहीं रहती है, बस इसको संरक्षित करके रखा जाता है, जो भी जीव जंतु या स्पेसिफिक चीज़ होती है वो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मनुष्य को जाने की अनुमति नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया, सबसे बड़ा, वो सबसे बड़ा नहीं, कौन सा टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश में स्थित है? उत्तर प्रदेश के टाइगर रिजर्व के बारे में पूछा है तो वो है पीलीभीत टाइगर रिजर्व। ये केवल पीलीभीत तक सीमित नहीं है, ये दूसरे जिलों में भी है, जैसे कि लिखा है लखीमपुर खीरी और बहराइच में, इन सब की सेंटर को वो ये जो बॉर्डर है उनको छूता है। और उत्तर प्रदेश जो पीलीभीत है वो नेपाल के बॉर्डर को छूता है, ये भी मैं आपको बता दूं। इसको जो है 2060 में जो है 2008 में इसको घोषित किया गया था टाइगर रिजर्व के रूप में, याद रखिएगा 2008 में इसको टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया था। और ये 45वें नंबर की जो है वो टाइगर रिजर्व परियोजना है पूरे भारत की, याद रखिएगा। इसके साथ साथ इसमें कितने प्रकार के पक्षी की प्रजातियां हैं, कितने प्रकार के फूल के पौधे हैं, कितने प्रकार के जानवर हैं, बहुत सारे हैं, ठीक है, टाइगर रिजर्व में, याद रखिएगा। तो ये यहाँ पे दिया हुआ है, पूरा याद रख लीजिएगा, 2008 को ध्यान से याद रखिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है। और कौन सी रिजर्व परियोजना ये 45 में, इसको याद कर लीजिएगा। फिर है फरवरी 2022 में भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं, अभी पूछा था उत्तर प्रदेश का, तो यहाँ पे बावन टाइगर रिजर्व 2022 तक थे, ठीक है। अब जो है उसके बाद अपडेट हुआ होगा तो हो सकता है, वैसे अभी भी बावन ही है, अगर इससे ज़्यादा होंगे तो अभी नीचे एक क्वेश्चन आएगा, आप स्क्रॉल करके अभी दिखाऊंगी मैं आपको, उसमें पता चलेगा कि बावन है कि उससे ज़्यादा है। भारत का सबसे बड़ा टाइगर, सबसे बड़ा Biosphere reserve कहाँ है, मैंने आपको बता ही दिया था, गुजरात की कच्छ की खाड़ी को कहते हैं सबसे बड़ा Biosphere reserve, ठीक है। सबसे छोटा Biosphere reserve पूछ लिया यहाँ पे, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, असम में डिब्रू सैखोवा।
है ना। अगला कौन सा ऐसा क्षेत्र है, कौन से Biosphere reserve में जिसमें सीमित मानव गतिविधि की अनुमति है? मैंने आपको बताया ही था, मध्यवर्ती क्षेत्र है। इसके सारे लिखा हुआ है कि इसके कोर जोन के आसपास का क्षेत्र है। ये कोर जो होता है वो सेंटर है, सेंटर के ऊपर का जो एरिया है मध्य भाग उसी को कहते हैं। इसके ऊपर तो फिर आ, दूसरा तीसरा भाग जो बाहरी भाग है वो है। इसमें क्या लिखा है, अनुसंधान और शिक्षा, मैंने बताया था रिसर्च और एजुकेशन से संबंधित मनुष्यों को अनुमति दी गई है, ठीक है। और इन गतिविधियों से जो है संरक्षण संबंधी कोई भी उद्देश्य में हमारे बाधा नहीं पड़ती है। इसमें मत्स्य पालन, कृषि की भूमि, वनों के प्रबंधन, इन सब की, इन सबको हम शामिल कर सकते हैं। इसमें मनोरंजन, पर्यटन की सुविधाएँ भी शामिल हैं, ठीक है। और लेकिन ये लिखा है जो बाहरी संक्रमण क्षेत्र है, सबसे बाहर वाला, ये तीन क्षेत्र बताए थे, तो जो सबसे बाहर वाला संक्रमण क्षेत्र है उसकी तुलना में यहाँ पर मानव गतिविधियाँ, ये मध्य क्षेत्र है, कम होती हैं, ठीक है। यही क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, किसी क्षेत्र में अगर हमें पादप गतिविधि, पादप विविधता, ठीक है, याद रखिएगा, जैव विविधता नहीं, पादप विविधता पूछी जा रही है यहाँ पे, इसको याद रखिएगा, पादप विविधता। तो पादप विविधता और जैव विविधता में अंतर है। जैव विविधता में जंतु और पौधे दोनों आ जाएंगे, ठीक है, एनिमल और प्लांट दोनों आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पे केवल प्लांट की पूछी है। तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि पादप विविधता को अगर हमें संरक्षित करना है तो उसका प्रभावी तरीका सबसे ज़्यादा कौन सा होगा। चाहे आप पादप विविधता की बात कर लीजिए, चाहे आप जन पूरी जैव विविधता की बात कर लीजिए, उसके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा जो प्रभावी तरीका है वो Biosphere reserve ही है। मान लीजिए पूरे एरिए को आप Biosphere reserve घोषित कर दीजिए, अगर आपको कहीं पर लग रहा है बहुत अच्छे पेड़ पौधे हैं, इनको हमें संरक्षित करना है, यहाँ बहुत सारे जानवर हैं, यहाँ संरक्षित करना है, यहाँ बच्चा रिसर्च कर सकता है, यहाँ एजुकेशन का कुछ बन सकता है, तो ये हर तरीके से ये जो एरिया है Biosphere reserve, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। और अठारह Biosphere reserve है हमारे यहाँ, ठीक है। तो ये इसके लिए यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। राजस्थान का पहला भालू अभ्यारण्य कौन सा है? सुंधा माता, सुंधा माता है, याद रखिएगा, पहला राजस्थान का भालू अभ्यारण्य। तो ये लिखा हुआ है पूरा, सुंधा माता जो है, भा, जो राजस्थान का पहला और देश का चौथा भालू संरक्षण रिजर्व है। ये राजस्थान के जालौन में है। इसमें एक सौ सात वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र जो है वो शामिल है। सुस्त भालू, नीलगाय, जंगली बिल्ली, रेगिस्तानी लोमड़ी और जानवर यहाँ पर सब मिलते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ भालू के लिए, ठीक है, याद रखिएगा, भालू को संरक्षित किया जाता है और भी जानवर यहाँ रहते हैं। ये राजस्थान में भारत का चौथा, राजस्थान का पहला है। अगला क्या हो गया कि भारत में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं?
अभी हम क्या पढ़ रहे थे? Biosphere reserve पढ़ रहे थे, ठीक है। अब किस पे आ गए हम? वन्य जीव अभ्यारण्य। वन्य जीव अभ्यारण्य कौन से होते हैं? यहाँ पे हमने तीनों का अंतर जो देखा था, यहाँ पे फिर से मैं आ जा रही हूँ। वन जीव अभ्यारण्य, अब हम बात कर रहे हैं Wildlife sanctuary की, ठीक है। अभी तक हम बात कर रहे थे Biosphere reserve की, जिसे हम जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कहते हैं, पूरे जैव मंडल को आरक्षित करने वाला। अब हम बात कर रहे हैं Wildlife sanctuary की, वन्य जीव अभ्यारण्य की। उससे संबंधित अब क्वेश्चन आ गया कि टोटल कितने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, तो यहाँ पे उत्तर है पाँच सौ इक्यावन वन्य जीव अभ्यारण्य हैं। इसको याद कर लीजिएगा। अट्ठारह हमारे Biosphere reserve हैं और पाँच सौ इक्यावन वन्य जीव अभ्यारण्य हैं। ये पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो। कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान है? नेशनल पार्क, नेशनल पार्क भी हमने पढ़े थे ना अभी। नेशनल पार्क क्या होता है? नेशनल पार्क एक सौ आठ है, पाँच सौ इक्यावन वन जीव अभ्यारण्य है, एक सौ इकतीस समुद्री संरक्षित के क्षेत्र हैं, क्योंकि समुद्र में भी तो जीव जंतु होते हैं, उनको भी संरक्षित करना है। अठारह Biosphere reserves हैं, अट्ठासी संरक्षण रिजर्व हैं, एक सौ सत्ताईस सामुदायिक रिजर्व हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, तो इनको याद कर लीजिएगा। भारत में सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो राष्ट्रीय उद्यान की यहाँ पे बात हो रही लगी, अब नेशनल पार्क की। कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, तीनों को मैं अंतर बता चुकी हूँ मैं आपको। तो कौन सा सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है? साउथ बटन आयरलैंड राष्ट्रीय उद्यान, जो कि अंडमान निकोबार में है। इसका नाम क्या है? साउथ बटन आयरलैंड राष्ट्रीय उद्यान, जो कि अंडमान निकोबार में। पहला मरीन, मरीन माने क्या हुआ? समुद्र से संबंधित हो गया ये क्वेश्चन। नेशनल पार्क भारत में कहाँ है? तो पहला मरीन नेशनल पार्क कच्छ की खाड़ी जामनगर में है, ठीक है। इसके बाद आप, इसके बाद आ जाता है भारत में तैरते हुए राष्ट्रीय उद्यान का नाम बताइए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत आता है एग्जाम में। फ्लोटिंग नेशनल पार्क काबुल नाम जाओ कहते हैं लोग इसे, किबुल नाम जो कहते हैं, मणिपुर में है। कौन सी झील पर है? लोकटक झील पे है। कल इससे संबंधित क्वेश्चन आया था और मैंने ये भी कहा था नेशनल पार्क का नाम बताओ तैरते हुए, और आप लोगों ने जो है कमेंट में आंसर भी दिए होंगे उसमें। तो यही वो क्वेश्चन दोबारा आ गया। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। यहाँ ये आपको बताना है कहाँ है, ये आपके लिए क्वेश्चन है, ठीक है। इसीलिए मैंने इसका बताया नहीं कहाँ पर है। भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको पता ही है, कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि उत्तराखंड में है, 1936 में बना था। इससे संबंधित पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। भारत के किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या सबसे अधिक है? आंख बंद करके आप कह देंगे एमपी में, क्योंकि एमपी में जंगल बहुत हैं। जब वहाँ जंगल बहुत हैं, आप देखना जो वन की जो रिपोर्ट आती है, वन रिपोर्ट जो आती है उसमें देखना मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन है। जब जंगल बहुत हैं इसीलिए यहाँ राष्ट्रीय उद्यान बहुत हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों बताइएगा ज़रूर। इसमें मैंने सारी कोशिश की है कि राष्ट्रीय उद्यान और जो इसके साथ साथ Biosphere reserve, इसके साथ साथ जो और भी हैं Wildlife sanctuary, उनसे संबंधित क्वेश्चन लेके आई। जो क्वेश्चन रह गए वो अगली वीडियो में लेके आऊँ, क्योंकि ज़्यादा बड़ी वीडियो मैं करना नहीं चाहती थी। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाएगा। धन्यवाद दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए।